नमस्कार दोस्तों, SIRJEE CLASSES में आपका स्वागत है। तो हम लोग कंप्यूटर क्वेश्चन डिस्कस कर रहे थे JSSC CGL examination के लिए। और देखिए अभी तक हमने जितने भी लेक्चर्स इसका कवर किया हुआ है तो आपको जो है इसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा प्लेलिस्ट का। हमने जो बनाया हुआ वीडियो तो वो सारे जो आपको एक ही प्लेलिस्ट के अंदर में आपको मिल जाएंगे। और इसके साथ में देखिए general science का ही पोर्शन हमने स्टार्ट किया हुआ है, अब उसको भी आप लोग देख सकते हो, उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और देखिए दोस्तों इसके साथ में जो है हमने एक कोर्स भी आपका लॉन्च किया हुआ है जो कि ये पेपर थ्री के लिए है। तो इसमें देखिए आपको जो है जनरल स्टडी का पोर्शन और general science का और कंप्यूटर बेसिक्स का, इन तीनों का जो है आपको पूरा कंप्लीट में यहाँ पे जो है टॉपिक वाइज लेक्चर्स आपको प्रोवाइड किया जाएगा इस जो आपका कोर्स है इसके अंदर में। और साथ में जो है आपको इन तीनों सब्जेक्ट का आपको देखिए pdf भी मिल जाएगा। इसके लिए जो है आप लोग हमारा ऐप डाउनलोड करना, SIRJEE CLASSES के नाम से है, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो जो लोग भी देखिए एक ही जगह पे कंप्रिहेंसिव में तैयारी करना चाहते हैं इन तीनों सब्जेक्ट का, तो आप लोग जो इसमें एनरोल हो सकते हो। इसमें देखिए हम आपको प्रीवियस ईयर का बेसिस के और साथ में जो है जो ट्रेंड रहता है पूछे जाने क्वेश्चन का, तो उन सभी को देखते हुए जो इसमें हम पोर्शन कवर किए हुए हैं। तो इसके लिए देखिए हमने केवल one ninety nine, three ninety nine rupees ही हमने चार्ज रखा हुआ है आपका। तो इसके लिए जो है आप लोग ऐप डाउनलोड करना, और कोई भी डाउट है आपका तो आप लोग जो है इस नंबर पे आप लोग संपर्क कर सकते हो। यहाँ पे नंबर आपका दिया हुआ है। और इसके साथ में देखिए पेपर वन का भी हमने एक कोर्स लॉन्च किया आपका HINDI और ENGLISH का, इसमें भी है आपको देखिए टॉपिक वाइज लेक्चर्स और साथ में सब्जेक्ट का pdf आपको मिल जाएगा। इसके लिए केवल वन फोर्टी नाइन रुपीज़ है। तो सेम प्रोसीजर आपको SIRJEE CLASSES का जो ऐप है आपको डाउनलोड करना होगा और इस पे जाकर आप लोग कोर्स में एनरोल हो सकते हो। और देखिए ये जो पेपर वन है आपका केवल क्वालिफाइंग नेचर का है, तो आप लोगों को बस इतना ही पढ़ना है जितना हम आपको इसमें प्रोवाइड करेंगे। तो आपका देखिए इजीली फिफ्टी परसेंट मार्क्स आपका आ जाएगा। तो इसके लिए जो है आप लोग ऐप डाउनलोड करना, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और किसी भी प्रकार का डाउट अगर आपका रहता है तो आप लोग जो इस नंबर पर संपर्क कर सकते हो। तो आज का जो क्लास रहेगा इसमें हम लोग आउटपुट डिवाइस के बारे में डिस्कस करेंगे। प्रीवियस क्लास हमने आपको इनपुट डिवाइस के बारे में आपको बताया था। तो यहाँ पे देखिए क्लास में थोड़ा डिले हो जाता है क्योंकि देखिए बहुत सारा और भी काम करने होते हैं, लेकिन ऐप में जो है वहाँ पे लगभग हमने इसका फिफ्टी परसेंट कवर करा दिया है, तो वहाँ पे आपको अर्ली एक्सेस मिल जाएगा। तो देखिए आउटपुट डिवाइस क्या होता है इसका डेफिनेशन देखेंगे हम लोग और एग्जाम्पल और साथ में क्वेश्चन हम लोग करेंगे। तो आउटपुट डिवाइस जो आपका ये देखिए कंप्यूटर हार्डवेयर के इक्विपमेंट के ही पार्ट होते हैं जो कि ये यूज़ किया जाता है। जैसे कोई भी प्रोसेसर है आपका, कंप्यूटर जो प्रोसेस करता है तो उसको जब को डिस्प्ले करानी होती है तो उसके लिए हमें आउटपुट डिवाइस की ज़रूरत पड़ती है। तो जो भी डेटा प्रोसेसिंग कैरिड आउट किया जाता है कंप्यूटर के द्वारा, जो भी आप डेटा या इन्फॉर्मेशन आप देते हो तो उसको जो है शो करने के लिए हमें आउटपुट डिवाइस की ज़रूरत पड़ती है। तो इस तरीके से देखिए एग्जाम्पल की हम बात करते हैं आपका आउटपुट डिवाइस का, तो सबसे बेस्ट एग्जाम्पल आपका हो गया इसका मॉनिटर, यानी कि जो आपका रहता है डिस्प्ले यूनिट रहता है। जैसे पहले C R O, C R T का यूज़ किया जाता था, लेकिन अब जो है एलईडी अब आ चुका है बहुत सारे। और दूसरा सबसे बेस्ट एग्जांपल आपका है प्रिंटर का है। तो प्रिंटर में देखिए बहुत सारे कैटेगरी आपका होता है, जैसे dot matrix printer, inkjet printer और लेजर प्रिंटर आपका हो गया है। इसके अलावा देखिए यहाँ पे पूरा आपका दिया हुआ है, ये सारे लिस्ट दिए हुए आउटपुट डिवाइस के, तो आप लोग जो है इनको याद कर लेना, इन्हीं में से आपको देखने को मिलेगा एग्जाम में। जैसे कि प्रोजेक्टर हो गया, साउंड कार्ड हो गया, स्पीकर हो गया, स्पीच जनरेटिंग डिवाइस हो गया, टीवी है, वीडियो कार्ड हो गया, थ्री डी प्रिंटर है, ब्रेली इम्पोजर है, ब्रेली रीडर आपका हो गया, फ्लैट पैनल है, जीपीएस है, हेडफोन है, मॉनिटर है और प्लॉटर है। तो ये सारा एग्जाम्पल आपका है आउटपुट डिवाइस का। तो यहाँ पे जो है हम लोग एक एक करके स्टडी करेंगे, इन सब में से जो इंपॉर्टेंट है आपका उनको हम लोग अच्छे से कवर करेंगे। तो देखिए जो आउटपुट डिवाइस में जो सबसे ज़्यादा जो यूज़ होता है आपका तो वो है मॉनिटर आपका। तो मॉनिटर जो है इसे विजुअल डिस्प्ले यूनिट भी बोला जाता है, क्योंकि ये जो है आपको दिखाता है कोई भी रिजल्ट जो प्रोसेस आपका होता है। तो मॉनिटर देखिए इसके साथ में जो है computer के साथ में आपको प्रोवाइड किया जाता है ताकि आप जो है जो रिजल्ट रहता है वो डिस्प्ले उस पर हो सके। एग्जाम्पल की बात करते हैं तो पहले देखिए जो आपका आता था तो उसमें देखिए इस तरीके का सीआरटी यानी कि जो कैथोड ट्यूब होते थे इस तरीके का डिस्प्ले यूज़ किया जाता था यहाँ पर। लेकिन ये जो है ज़्यादा स्पेस ऑक्यूपाई करता था आपका। लेकिन अब जो है इसको रिप्लेस कर दी गया आपका यहाँ पर एलईडी से, यानी कि और भी फ्लैट पैनल टेक्नोलॉजी जो आपके आते हैं जो कि आपका ये स्पेस को काफ़ी कम कर देता है ये। और वहीं देखिए दूसरा सबसे बेस्ट एग्जांपल है आपका आउटपुट डिवाइस का, वो है प्रिंटर। तो प्रिंटर जो है आपका एक एक्सटर्नल हार्डवेयर आउटपुट डिवाइस आपका होता है, जो कि हम लोग कंप्यूटर में एक्सटर्नली इसे कनेक्ट करते हैं हम लोग। और इसमें देखिए जैसे आपको कोई भी कोई भी आपका कॉपी जनरेट करते हैं आप लोग, उसको प्रिंट करना रहता है, या फिर जो है उससे आप लोग इमेज आप प्रिंट करना चाहते हो, या फिर कोई भी आप जैसे टेक्स्ट हो गया उसको प्रिंट करना चाहते हो, तो उसके लिए प्रिंटर का यूज़ किया जाता है आपका। और इससे जो है हार्ड कॉपी जनरेट हम लोग कर सकते हैं, जो आपका सॉफ्ट कॉपी रहता है उसका। तो प्रिंटर देखिए ये जो है आपका कंप्यूटर का सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट पेरिफेरल डिवाइस आपका रहता है, जो कि हम लोग फोटो या टेक्स्ट को कॉपी करने के लिए और उस पर प्रिंट करने के लिए एक्चुअली यूज़ करते हैं हम लोग। यहाँ पर प्रिंट करते हैं हम लोग इस पर। तो देखिए प्रिंटर जो है आपका, तो इसके जो है डिफरेंट इसके भी कैटेगरी होते हैं और इसके साथ में जो है इसका स्पीड भी होता है डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरी का। तो उन सब के बेसिस पे जो है इनको कैटेगराइज किया गया हुआ है। तो देखिए प्रिंटर का जो है स्पीड होता है, मतलब कि कौन सा प्रिंटर कैसा रहता है, तो उसका स्पीड के ऊपर में यह डिसाइड किया जाता है। तो यहाँ पे देखिए जैसे स्पीड का प्रिंटर, प्रिंटर का जो स्पीड रहती है तो हम लोग जो है इसको तीन यूनिट में मेजर करते हैं हम लोग। एक आपका रहता है कैरेक्टर पर सेकेंड, इसका मतलब ये हो गया कि एक सेकेंड में कितना कैरेक्टर जो है वो प्रिंट कर रहा है। दूसरा आपका है लाइन पर मिनट, यानी कि एक मिनट के अंदर में कितना लाइन वो प्रिंट कर रहा है आपका। और इसके बाद आपका पेज पर मिनट, यानी कि जो है मिनट में पेज प्रिंट करने वाला होता है आपका। तो इस तरीके से इसका जो है स्पीड होते हैं प्रिंटर के। तो आपको जो है ये तीनों यूनिट याद रखना है इसका। और देखिए जो प्रिंटर जितना फास्टर होगा तो वो उतना ही ज़्यादा एक्सपेंसिव होगा। वो जाहिर सी बात है कि जो प्रिंटर जितना ज़्यादा फास्ट काम करेगा एक्सपेंसिव होगा, क्योंकि उसमें जो इक्विपमेंट जो होंगे तो वो और ज़्यादा लगे हुए रहेंगे, जो कॉस्टली रहते हैं। तो देखिए प्रिंटर जो होते हैं आपके, तो इसके डिफरेंट टाइप्स होते हैं। तो इसमें मेनली दो बोर्ड ब्रॉड कैटेगरी में इनको डिवीजन किया गया आपका।
एक आपका है इम्पैक्ट प्रिंटर, दूसरा आपका है नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर। तो देखिए यहाँ पे जो इम्पैक्ट प्रिंटर है, यहाँ पे आप लोग एग्जांपल याद रखो, इसको डिटेल हम लोग अभी डिस्कस करेंगे। तो इसमें आपका होता है dot matrix printer, daisy wheel printer, line printer, drum printer, chain या फिर बैंड प्रिंटर। तो ये जो है इम्पैक्ट प्रिंटर के कैटेगरी के अंदर में आते हैं और क्यों रखा गया ये हम लोग डिस्कस करेंगे। बस आप लोग यहाँ पे अभी एग्जांपल याद रखो। और नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर कैटेगरी के अंदर में आपका आता है इंकजेट प्रिंटर, लेजर प्रिंटर और थर्मल प्रिंटर। अब यहाँ देखिए जो प्रिंट क्वालिटी रहता है, जैसे आप कोई भी इमेज आप प्रिंट करते हो या फिर टेक्स्ट आप प्रिंट करते हो तो उसका देखिए उसमें जो है डीपीआई उसका मेजर किया जाता है। तो प्रिंट क्वालिटी जिसका जितना ज़्यादा अच्छा रहेगा उतना मतलब जितना आपको अच्छा क्वालिटी का प्रिंट चाहिए तो उसका डीपीआई जो है उतना ही अच्छा होना चाहिए। मतलब कि जो है इसको डॉट्स पर इंच में मेजर किया जाता है। अगर डीपीआई ज़्यादा है तो प्रिंट क्वालिटी उसका अच्छा आपका रहेगा। अब देखिए यहाँ पे हम लोग जो है प्रिंटर का जो आपको दो कैटेगरी हमने आपको बताया था, जैसे इम्पैक्ट और नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर। तो यहाँ पे हम लोग इम्पैक्ट प्रिंटर का डिस्कस करेंगे कि ये होते क्या है। तो देखिए इस तरह के जो प्रिंटर रहते हैं ना, तो इसमें जो है पेपर और रिबन जो है दोनों आपस में स्ट्राइक करते हैं। जैसे पेपर आपका हो गया जो आप प्रिंट आप पेपर आप डालते हो प्रिंटर के अंदर में, जिसके थ्रू प्रिंट आपको करना होता है, और रिबन होता है प्रिंटर का जो उसके अंदर में लगे हुए रिबन रहते हैं जिसमें कि आपका जो है वो स्ट्राइक करेगा पेपर के साथ में, तो वहाँ पे एक नॉइज थोड़ा सा क्रिएट रहता है, इसीलिए इसका इम्पैक्ट प्रिंटर कैटेगरी में रखा गया हुआ है। जिस तरीके से टाइपराइटर आपका रहता है तो उस पर देखते हो जैसे ही बटन प्रेस किया जाता है तो वहाँ पे आपको जब टक टक का आवाज़ सुनाई देता है, तो उसी तरीके से इम्पैक्ट प्रिंटर में भी आपको नॉइज सुनाई देता है, क्योंकि जो रिबन होते हैं जो प्रिंटर के वो पेपर के साथ में स्ट्राइक करता है। तो इम्पैक्ट प्रिंटर देखिए ये जो है आपका, ये या तो कैरेक्टर को ही प्रिंट करेगा फिर इंटायर लाइन को ही ये प्रिंट करता है एक बार में। पेज आपको जो एक बार में प्रिंट आपका नहीं करता इम्पैक्ट प्रिंटर। तो इसमें एग्जांपल में आपने देखा था जैसे आपका इम्पैक्ट प्रिंटर कैटेगरी में आपका सबसे मोस्ट पॉपुलर है वो आपका डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर है। तो ये जो है कैरेक्टर को जैसे फॉर्म करता है आपका, इसमें जैसे कि देखिए रोज रहते हैं, पिन्स लगे रहते हैं इसके अंदर में आपके। अब जब इम्पैक्ट करता है आपका रिबन मतलब जो रहता है पेपर के साथ में आपका, तो उसके बाद प्रिंट प्रिंटर के नाम से भी इसको बुलाते हैं, क्योंकि पिन इसमें रहते हैं आपके, जो प्रिंट आप जैसे रिबन रहता है उसके ऊपर आप देखते होगे इसके। और डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर जो है आपका, ये जो है एक कैरेक्टर को एक ही बार में आपका प्रिंट करता है और वो भी डॉट्स के फॉर्म में। तो आपने देखा होगा जैसे रेलवे टिकट काउंटर पर आप जाते होगे तो वहाँ पे डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर ही रहता है, तो उसमें जो प्रिंट किया हुआ रहता है ना आपका, तो वो डॉट्स के फॉर्म में रहता है, क्योंकि ये जो है आपका डॉट मैट्रिक्स नाम ही है इसका। फिर अगला देखिए डेजी व्हील प्रिंटर है। तो देखिए डेजी व्हील प्रिंटर जो है आपका, तो ये जो है कैरेक्टर्स का ये फुल्ली फॉर्म करता है आपका, जैसे पेटल्स आपका रहता है, जैसे टाइपराइटर का की रहता है उस तरीके का रहता है इसके अंदर में। तो डेजी व्हील प्रिंटर जो है आपका, तो ये देखिए हाई रेजोल्यूशन आउटपुट को प्रोड्यूस करता है आपका, और ये जो है डॉट मैट्रिक्स है ये थोड़ा ज़्यादा और रिलायबल होता है। फिर अगला आपका है लाइन प्रिंटर। तो ये देखिए हाई स्पीड प्रिंटर कैटेगरी में आपका रहता है, जो कि एंटायर लाइन जो टेक्स्ट का रहता है ना आपका, तो वो जो एक ही बार में प्रिंट कर देगा। यहाँ पे आपका मतलब ये हो गया कि एक से अधिक कैरेक्टर को एक ही बार में प्रिंट आपका करता है लाइन प्रिंटर, जो कि ये अदर कम अदर प्रिंटर कंपैरिजन में जैसे डॉट मैट्रिक्स और डेजी व्हील प्रिंटर में आपका जो है ये फास्टर काम करता है ये।
तो हमने यहाँ पे इम्पैक्ट प्रिंटर के बारे में देख लिया। अब आइए हम लोग नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर के बारे में देखते हैं। तो देखिए जो नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर है आपका, तो ये जो है इलेक्ट्रोस्टैटिक केमिकल्स का यूज़ करते हैं और इंकजेट टेक्नोलॉजी का ये यूज़ करते हैं। तो अब यहाँ पे जो है रिबन जो है ये इम्पैक्ट नहीं करता पेपर के साथ में, तो यहाँ पे नॉइज़ जो है आपका नहीं, मतलब नॉइज़ क्रिएट नहीं होता है इनके, तो नाम ही आपका नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर। तो ये जो है आपका बेस्ड रहता है इलेक्ट्रोस्टैटिक केमिकल्स के ऊपर में। तो इसमें देखिए हाई क्वालिटी का ग्राफिक जो है ये प्रोड्यूस कर सकता है अगर इन तरह का यूज़ किया जाता है प्रिंटर आपका तो। तो अब यहाँ पे देखिए इसके कैटेगरी भी हमने आपको एग्जाम्पल में पहले ही बताया था। तो इसमें आपका है एग्जाम्पल में इंकजेट प्रिंटर। तो देखिए जो इंकजेट प्रिंटर आपका है तो ये जो है स्मॉल ड्रॉपलेट जो इंक जो रहता है ना, तो ये पेपर के ऊपर में वहाँ पे आपका रखता है, प्लेस करता है उसके ऊपर में, ताकि वहाँ जो इमेज क्रिएट वो कर सके। फिर अगला एग्जांपल आपका है लेजर प्रिंटर। तो देखिए लेजर प्रिंटर जो है तो ये हाईएस्ट क्वालिटी टेक्स्ट आपको प्रोवाइड करता है ये, और जो इमेज जो प्रोड्यूस आपको किया था पर्सनल कंप्यूटर के द्वारा। अब इसमें देखिए ये डिफरेंट फॉन्ट्स में आपको प्रिंट ये करा सकता है जो लेजर प्रिंटर आपका रहता है। डिफरेंट स्टाइल या डिफरेंट साइजेस के भी आप प्रिंट कर सकते हो लेजर प्रिंटर के थ्रू। तो इसमें जो है लेजर टेक्नोलॉजी का यूज़ किया जाता है, यानी कि लेजर लाइट का यूज़ किया जाता है, जैसे डॉट्स जो प्रोड्यूस करने होते हैं ताकि वहाँ पे कैरेक्टर्स का फॉर्म किया जा सके आपका प्रिंटेड पेज पे। तो ये जो है आपको याद रखना इंपॉर्टेंट वाला जो चीज़ हम लोग यहाँ पे डिस्कस करते चल रहे हैं। इसके बाद अगला एग्जांपल आपका है थर्मल प्रिंटर, अगला आपका है इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रिंटर है। तो ये सारे जो है आपके नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर कैटेगरी के अंदर में आते हैं। अब यहाँ पे देखिए एक क्वेश्चन आपका JSSC के एग्जाम में आपका पूछा गया था यहाँ पर कि which type of printer uses laser light to produce the dots needed to form the characters to be printed on a page. तो कौन सा प्रिंटर है जो लेजर लाइट का यूज करता है ताकि वो जो है डॉट्स को प्रोड्यूस कर सके। तो ये देखिए आपका लेजर प्रिंटर का ही एग्जांपल दिया हुआ है जो कि आपका एक नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर कैटेगरी के अंदर में आपका आता है ये। तो क्या होगा, ऑप्शन ए जो है राइट आंसर इसका आपका हो जाएगा। और ये प्रीवियस ईयर में आपका पूछा गया हुआ क्वेश्चन है। अगला देखिए क्वेश्चन आपका कि which output device draw pictures on a paper based on the commands given from a computer using a pen. तो इनमें से कौन सा एक आउटपुट डिवाइस है जो कि पिक्चर ड्रॉ करता है आपके पेपर के ऊपर में, जिसमें कि आप कमांड देते हो और एक पेन की मदद से कंप्यूटर में आप देते हो। तो यहाँ देखिए दिया drum plotter, inkjet printer, scanner या फिर मॉनिटर। तो देखिए दोस्तों इसका जो है आपका राइट आंसर आपका देखिए ये हो जाएगा कि कौन सा जो है आपका पिक्चर को ड्रॉ करता है, जो कि हम लोग कमांड उसके ऊपर में देते हैं पेन की मदद से। तो ये जो है आपका देखिए एग्जांपल है ड्रम प्लॉटर का आपका एग्जांपल है, आप यहाँ पे देख सकते हो ये आपका प्लॉटर है। तो ये जो है आपका एक आउटपुट डिवाइस के कैटेगरी के अंदर में आता है आपका, जो कि ये ड्रॉ करता है पिक्चर्स को, जो आप पेन की मदद से आप इसके ऊपर में देते हो। तो यहाँ पे देखिए फिगर जो है आप ऑब्टेन कर सकते हो, इस पे बड़ा बड़ा ग्राफिक जो रहता है तो वो भी आप ऑब्टेन कर सकते हो। तो ये एग्जाम्पल आपका है ड्रम प्लॉटर का। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन है आपका कि dot matrix printer is an. तो डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर ये क्या है, मेमोरी डिवाइस है, प्रोसेसिंग डिवाइस है, इनपुट डिवाइस है या फिर आउटपुट डिवाइस है। तो ये देखिए एग्जांपल आपका है आउटपुट डिवाइस का। तो सिंपल यहाँ पे आपका जैसे सिंपली एग्जांपल पूछा गया हुआ कौन सा आउटपुट डिवाइस है, तो वह आपका डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर है। लेकिन ये जो है आपका इम्पैक्ट प्रिंटर कैटेगरी के अंदर में आता है, तो ये भी आपको याद रखना है।
अगला देखिए क्वेश्चन है आपका कि which of the following is an output device. तो कौन सा एक आउटपुट डिवाइस का एग्जांपल है? तो ऑप्शन में देखिए दिया स्कैनर, कीबोर्ड, माउस या प्लॉटर। तो देखिए स्कैनर, कीबोर्ड और माउस ये तीनों इनपुट डिवाइस होते हैं, लेकिन जो प्लॉटर आपका है तो ये एक आउटपुट डिवाइस का एग्जाम्पल है। तो आप जो है देख सकते हो यहाँ पे ये प्लॉटर का फिगर आपका दिया हुआ है। तो ये जो है ग्राफिकल जैसे आपके रहते हैं ना ग्राफिकल जो पिक्चर जो रहते हैं उन सबको या फिर ग्राफ्स के फॉर्म में जो भी रहते हैं उनको ये जो है प्रिंट करने के लिए यूज़ किया जाता है। और ये जो है आपका ड्राइंग भी या फिर चार्ट रहते हैं, मैप रहते हैं, उन सबको प्रिंट आपका कर सकता है। इस बड़े स्केल के पेज जो रहता है आपके उसमें प्रिंट करता है ये। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन है आपका, ये सारे आपके JSSC के एग्जाम में पूछे गए हुए क्वेश्चन है कि which of the following option is correct for printer. Printer के लिए कौन सा जो ऑप्शन आपका करेक्ट है? इनपुट डिवाइस है तो देखिए इनपुट डिवाइस तो होते नहीं है। आउटपुट डिवाइस है, देखिए ये ऑप्शन आपका सही है कि जो प्रिंटर है आपका तो ये आउटपुट डिवाइस का एग्जांपल है। तो क्या होगा, ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। और बाकी देखिए सीपीयू तो होगा नहीं, मेमोरी यूनिट तो होगा नहीं। नेक्स्ट देखिए कि which device provides a way for a computer to output data for communication with user और अदर कंप्यूटर। तो इनमें से कौन सा एक डिवाइस है जो कि कंप्यूटर के लिए एक माध्यम प्रोवाइड करता है ताकि वो जो है डेटा का आउटपुट वो ले सके और वो जो है कम्युनिकेशन कर सके जो यूजर रहते हैं फिर और जो कंप्यूटर रहते हैं। तो ये देखिए सिंपली आपका आउटपुट डिवाइस का यहाँ पे डेफिनेशन पूछा गया था। तो ये देखिए इसका आउटपुट डिवाइस एग्जांपल आपका है, मतलब ये जो है डेफिनेशन ही है आपका कि कौन सा डिवाइस जो कंप्यूटर को जैसे आउटपुट डेटा देता है। तो आउटपुट डिवाइस ही देते होंगे, उसी के थ्रू आप लोग शो करते हो। तो यहाँ पे जैसे आउटपुट डिवाइस है तो इनपुट डिवाइस का आप एग्जाम्पल या जो डेफिनेशन इसका भी देख सकते हो कि इनपुट डिवाइस जो है तो ये इनपुट प्रोवाइड करता है कंप्यूटर को, जबकि आउटपुट डिवाइस जो है आपका तो वो जो है कंप्यूटर को आउटपुट डेटा वो प्रोवाइड करता है कम्युनिकेशन के लिए यूजर के साथ में या फिर अदर कंप्यूटर के साथ में। अब यहाँ पे देखिए आपने जैसे इनपुट और आउटपुट डिवाइस के बारे में देख लिया। अब आइए हम लोग यहाँ पे देखते हैं इनपुट और आउटपुट पोर्ट्स के बारे में। अब देखिए जैसे कोई भी पेरिफेरल डिवाइस आप करते हैं, पेरिफेरल डिवाइस हम लोग बोलते हैं इनपुट और आउटपुट डिवाइस को बोलते हैं हम लोग। तो उनको देखिए कनेक्ट करने के लिए जो कंप्यूटर में सेवरल वेज में हम कनेक्ट कर सकते हैं उनको, तो उसके लिए देखिए एक्सटर्नली भी जो है हमें कुछ ना कुछ तो कनेक्ट करना ही पड़ता है, जैसे कि आपका केबल ही हो गया, तो उसके लिए हमें कुछ ना कुछ की जरूरत पड़ेगी, क्योंकि बहुत सारे इनपुट आउटपुट डिवाइस अवेलेबल रहते हैं, जैसे कि आपका प्रिंटर है, मॉडेम है, जॉयस्टिक है, तो इन सबको कनेक्ट करने के लिए जो हमें इनपुट और आउटपुट पोर्ट्स की जरूरत पड़ती है। तो इसमें से देखिए जो एग्जाम्पल आपका इनपुट आउटपुट पोर्ट्स का, तो उसमें सबसे बेस्ट एग्जाम्पल आपका है यूनिवर्सल सीरियल बस का, यानी कि यूएसबी का। इसके साथ में पैरेलल पोर्ट का भी यूज़ किया जाता है, सीरियल पोर्ट का भी यूज़ किया जाता है। तो यूएसबी देखिए ये जो है आपका कॉमन और पॉपुलर एक्सटर्नल पोर्ट आपका रहता है कंप्यूटर के साथ में जो अवेलेबल रहता है, और इसके थ्रू जो है हम लोग कनेक्ट कर सकते हैं। जैसे कि आप अपना लैपटॉप को भी आप कनेक्ट करते हो पीसी के साथ में, या फिर मान लीजिए आप मोबाइल को भी कनेक्ट करते हो आप अपने पीसी के साथ में या फिर किसी भी लैपटॉप के साथ में, तो उसके लिए यूएसबी की जरूरत पड़ती है। तो ये आपका एक इनपुट आउटपुट पोर्ट का काम करता है। और यूएसबी में देखिए एक प्ले एंड प्लग फंक्शन ये फीचर्स होते हैं इसके अंदर में, जो कि ये डिवाइस को रेडी होने के लिए दिखाता है हाँ एक्चुअली वो रेडी हो रहा है, वो रन करने के लिए तैयार है। आप देखिए कभी भी केबल आप इंसर्ट करते हो अपने पीसी में, जैसे कि आप मोबाइल से कनेक्ट करते हो, तो उसमें वहाँ पे आपका जो है आएगा एक ड्रैग एंड ड्रॉप का ऑप्शन आएगा, ड्रैग का ऑप्शन आएगा वहाँ पर कि the device is now ready to play. तो यही इसी को बोलते हैं हम लोग प्ले एंड प्लग।
अगला आपका देखिए पैरेलल पोर्ट है। तो पैरेलल पोर्ट जो है तो ये देखिए एक इंटरफेस रहता है जिसमें कि इसमें आठ से अधिक डेटा वायर्स लगे हुए रहते हैं और डेटा फ्लो जो रहता है ना तो इसमें देखिए आठों वायर के थ्रू जो है एक ही साथ में हो जाएगा। तो ये जो है फास्टर वे में होता है आपका कम्युनिकेशन करने के लिए। और वहीं सीरियल पोर्ट जो है आपका तो इसमें देखिए इसमें जो है एक बिट आपका ट्रांसमिट होता है एक बार में, जैसे एक सिंगल वायर के थ्रू आपका होगा। और सीरियल पोर्ट जो है आपका तो ये देखिए slow speed transmission data provide करता है, क्योंकि देखिए इसमें एक बार में एक ही बिट ट्रांसफर होता है, जाहिर सी बात है स्लो डेटा स्पीड आपका तो रहेगा ही। लेकिन पैरेलल पोर्ट में जो है ये आपका फास्टर होता है as comparison to serial port. इसके अलावा देखिए फायर वायर का भी यूज़ किया जाता है। तो ये जो है आपका जैसे ऑडियो और वीडियो मल्टीमीडिया डिवाइसेज होता है उसको कनेक्ट करने के लिए यूज़ किया जाता है फायर वायर का। जैसे कि आपका वीडियो कैमरा हो गया तो उसको कनेक्ट करने के लिए फायर वायर की ज़रूरत पड़ती है। अब आइए यहाँ पे हम लोग कुछ और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को हम लोग डिस्कस करते हैं। तो देखिए यहाँ पे आपको जैसे कोर्स फिनिश करने में थोड़ा टाइम तो लग सकता है यहाँ पर, बट ऐप में जो है वहाँ पे हमने पूरा जल्दी फिनिश करा देंगे आपको। हम वहाँ पर लगभग फिफ्टी परसेंट हो चुका है, क्योंकि वहाँ पे जो है एक सीक्वेंस में और एक जो है आपका रेगुलर बेसिस पे क्लास चलते रहते हैं। तो आप लोग जो है वहाँ पे आके अर्ली एक्सेस करके अपना तैयारी कर सकते हो। तो क्वेश्चन देखिए यहाँ पर है आपका कि which of the following is not a valid category of impact printer. तो इम्पैक्ट प्रिंटर का वैलिड कैटेगरी कौन सा नहीं है। तो यहाँ देखिए एग्जांपल हमने दिया और पहले भी आपको हमने बताया हुआ कि इम्पैक्ट प्रिंटर कौन कौन से होते हैं। तो इसमें देखिए आपका होता है जैसे डॉट मैट्रिक्स होता है, डेजी व्हील प्रिंटर है, लाइन प्रिंटर है, ड्रम प्रिंटर है, चेन या फिर बैंड प्रिंटर है। तो इसमें से देखिए यहाँ पे डॉट मैट्रिक्स भी आपका दिया हुआ है, लाइन प्रिंटर भी है, ड्रम प्रिंटर भी है, लेकिन इंकजेट प्रिंटर जो है आपका तो ये जो है आपका इम्पैक्ट प्रिंटर कैटेगरी के अंदर में नहीं आता, ये नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर कैटेगरी में आपका आता है। तो फोर जो है राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए कि which of the following is a non impact printer. Non impact printer कौन सा है? तो यहाँ देखिए एग्जांपल सभी का दिया हुआ है, inkjet printer, laser printer, thermal printer. तो इसमें डॉट मैट्रिक्स तो है आपका इम्पैक्ट प्रिंटर और इंकजेट जो है आपका ये नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर कैटेगरी के अंदर में आपका आ जाएगा। तो क्या होगा ऑप्शन बी राइट आंसर। और बाकी ड्रम या चैन या बैंड प्रिंटर जो है ये सब आते हैं आपके इम्पैक्ट प्रिंटर कैटेगरी में। तो ये जो है आप लोग अच्छे से याद कर लेना, आपका बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है एग्जाम में इनसे। तो thank you दोस्तों, आपको कैसा लगा ये लेक्चर आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताना। और देखिए इसी तरीके से जो है आपका क्लास चलता ही रहेगा इसका भी, और general science का भी जो है हमने स्टार्ट कर दिया और इसको भी प्रोवाइड आपको करते रहेंगे। बट देखिए यहाँ पे थोड़ा टाइम लगता है, तो आप लोग जो है अगर कोर्स में एनरोल हो जाते हो तो वहाँ पे जो है आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, वहाँ पे आपका रेगुलर क्लास चलता रहेगा। और आपको जो है वहाँ पे अच्छे से तैयारी कराया जा रहा है तो आप लोग वहाँ पर आज कर सकते हो सारे चीज़ों का जो सब्जेक्ट हमने मेंशन आपको किया हुआ है। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।